हेलो बेटा, पिछले वीडियो में बेटा हमने क्वेश्चन नौ तक एक्सप्लेन कर दिए थे। इस वीडियो में बेटा हम क्वेश्चन नौ से आगे के क्वेश्चन एक्सप्लेन करने वाले हैं। और हमारा अगला क्वेश्चन है दस। तो बेटा ये दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नाभिकीय संलयन में एक ग्राम हाइड्रोजन से zero point nine nine three gram helium बनती है। यदि जनित्र की दक्षता पाँच प्रतिशत हो तो उत्पन्न ऊर्जा की गणना किलोवाट घंटा में कीजिए। तो बेटा एक ग्राम हाइड्रोजन से zero point nine nine three gram helium बनती है, तो एक ग्राम हाइड्रोजन है उससे zero point nine nine three gram क्या बन रही है, हीलियम बन रही है। तो ठीक है, तो एक ग्राम हाइड्रोजन से तो हाइड्रोजन का द्रव्यमान कितना है, एक ग्राम हीलियम का द्रव्यमान कितना है, point nine nine three gram. तो बेटा हाइड्रोजन का द्रव्यमान है एक ग्राम, हीलियम का द्रव्यमान है point nine nine three gram. तो पहले द्रव्यमान क्षति निकाल लेते हैं हम। तो एक ग्राम में से point nine nine three gram घटाएंगे तो कितना बचेगा बेटा, पॉइंट सात, पॉइंट जीरो जीरो सात ग्राम। यानी इसे ग्राम को किलोग्राम में बदलेंगे तो पॉइंट जीरो जीरो सात गुणा दस पे घात माइनस के तीन किलोग्राम हो जाएगा। ये बेटा निकल आई द्रव्यमान क्षति। अब द्रव्यमान क्षति आ गई तो अब ऊर्जा निकाल लेंगे यहाँ से। तो ई बराबर delta M C square, delta M कितना है बेटा, पॉइंट जीरो जीरो सेवन गुणा दस पे घात माइनस तीन, तो पॉइंट जीरो जीरो सेवन गुणा दस पे घात माइनस तीन इंटू और सी की, सी का मान होता है बेटा प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल कितनी है, तीन गुणा दस पे घात आठ का होल स्क्वायर। ठीक है बेटा, तो ये होगा पॉइंट जीरो जीरो सात और ये दस पे घात माइनस तीन हमने बेटा यहाँ लिख दिया है, और ये आठ का आठ दूनी सोलह, तीन का वर्ग कितना हो जाएगा नौ, नौ का बेटा इसमें मल्टीप्लाई कर दे तो पॉइंट जीरो सिक्स थ्री गुणा दस पे घात कितना सोलह, ये माइनस के तीन। अगर यहाँ से बेटा एक दो तीन पॉइंट हटा दे तो क्या घातें रह जाएंगे, क्या घातें कम हो जाएंगी, तीन घातें कम हो जाएंगी, क्योंकि पॉइंट तीन अंक बाद लगा हुआ है तो दस पे घात कितना हो जाएगा तेरह, तेरह में से तीन कम कर दो तो कितना बचा बेटा तिरसठ गुणा दस पे घात दस, कितना बचा तिरसठ गुणा दस पे घात दस। अब बेटा कितनी ऊर्जा, कितनी इंजन की दक्षता कितनी थी, पाँच प्रतिशत, तो पाँच प्रतिशत का मतलब पाँच बट्टे सौ, परसेंटेज को हटाएंगे बट्टे में सौ लगाएंगे तो पाँच बट्टे सौ, तो इसका परसेंटेज निकाल लेंगे पाँच बट्टे सौ इंटू इसका, तो तिरसठ गुणा दस पे घात दस, दस पे सौ का मतलब हो गया दस पे घात दो, और दस पे घात दो ऊपर ले जाएंगे माइनस की घातें हो जाएंगी, और तिरसठ का पाँच में गुणा कर देंगे तीन सौ पंद्रह, और दस में से दो कम कर देंगे कितने बचे बेटा आठ, कितने बचे आठ बचेंगे। अब यहाँ से पॉइंट को अगर दो अंक बाद लगाएं, एक दो, तो दो घातें और बढ़ जाएंगी, तो ये हो जाएगा तीन पॉइंट एक पाँच गुणा दस पे घात दस जूल। तो ये तो आ गया बेटा जूल में आंसर, किस में आ गया, जूल में आंसर आ गया। अब अगर हमें इसे किलोवाट घंटा में निकालना है तो वन तीन पॉइंट छः गुणा दस पे घात छः का भाग दे देंगे। किलोवाट घंटा में जब भी आंसर निकालना होता है तो तीन पॉइंट छः गुणा दस पे घात छः का भाग देते हैं। तो बेटा भाग दे देंगे इसका, तो ये आ जाएगा एट पॉइंट सेवन फाइव और छः ऊपर ले जाएंगे और दस में से छः कम कर देंगे तो ये बचेंगे दस पे घात तीन किलोवाट घंटा। ठीक है बेटा। अब बेटा यहाँ पे आ, ये छः ऊपर ले आए तो चार बचेंगे, लेकिन यहाँ पर देखो इसमें पॉइंट दो अंक बाद लगा, इसमें पॉइंट एक अंक बाद लगा, इसलिए घातें कितनी बची हैं, तीन बची हैं। ठीक है बेटा। अगला क्वेश्चन है बेटा ग्यारहवां, एक यू दो सौ पैंतीस नाभिक के विखंडन से 150 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा उत्पन्न होती है। एक रिएक्टर 4.8 मेगावाट शक्ति दे रहा है। रिएक्टर में प्रति सेकंड विखंडित हो रहे नाभिकों की संख्या की गणना कीजिए। तो बेटा ना रिएक्टर की शक्ति कितनी है, 4.8 मेगावाट, ऊर्जा कितनी है, 150 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ पर बेटा ऊर्जा ऊर्जा दे रखी है बेटा 150 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो मिलियन में होती है बेटा दस पे घात छः और इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है वन पॉइंट सिक्स गुणा दस पे घात माइनस उन्नीस। तो उन्नीस में से छः घातें कम कर दें, कितनी बचेंगी, तेरह घात बची, इसे हमने यहाँ लिख दिया, इसका इसमें मल्टीप्लाई कर दो तो सोलह पंजे अस्सी की जीरो हासिल एक हासिल आठ, सोलह एकम सोलह चौबीस हो गया, आठ सोलह और आठ, पॉइंट एक अंक बाद था, पॉइंट एक अंक बाद लगा दिया। अब यहाँ से एक दो पॉइंट को दो अंक बाद लगाएं तो टू पॉइंट फोर गुणा दस पे घात माइनस के ग्यारह जूल हो जाएगा। ठीक है बेटा। और पी बराबर है फोर पॉइंट एट मेगावाट, पी कितना था, फोर पॉइंट एट मेगावाट। तो यहाँ पे हमने लिख दिया बेटा फोर पॉइंट एट दस पे घात छः वाट, चूँकि मेगा में घातें कितनी होती हैं, छः। अब यहाँ निकाल लेंगे बेटा प्रति सेकंड विखंडित नाभिकों की संख्या एन बराबर पी अपॉन ई। तो पी कितना है बेटा फोर पॉइंट एट गुणा दस पे घात छः, फोर पॉइंट एट गुणा दस पे घात छः, ई कितना है टू पॉइंट फोर गुणा दस पे घात माइनस के ग्यारह। तो यहाँ लिख देंगे बेटा टू पॉइंट फोर गुणा दस पे घात माइनस के ग्यारह, माइनस के ग्यारह घातें ऊपर ले जाए प्लस की हो जाएंगी। टू पॉइंट फोर से फोर पॉइंट एट क्या बार कट जाएगा, दो बार, छः और ग्यारह कितना हो गया सत्रह, तो ये हो जाए दो गुणा दस पे घात सत्रह। कितना आ गया बेटा दो गुणा दस पे घात सत्रह। यह एक किलोग्राम हाइड्रोजन से एक किलोग्राम एक किलोग्राम हाइड्रोजन से हीलियम बनाने में कितनी किलोवाट घंटा ऊर्जा प्राप्त होगी? यदि हाइड्रोजन से हीलियम बनाने की प्रक्रिया में जीरो पॉइंट चार प्रतिशत द्रव्यमान की क्षति होती है।
ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट चार प्रतिशत द्रव्यमान की क्षति होती है। तो एक किलोग्राम हाइड्रोजन से हीलियम बनाने में, एक किलोग्राम एक किलोग्राम हाइड्रोजन से हीलियम बनाने में कितने किलोवाट घंटा ऊर्जा प्राप्त होगी? यदि हाइड्रोजन से हीलियम बनाने की प्रक्रिया में ज़ीरो पॉइंट चार प्रतिशत द्रव्यमान की क्षति होती है तो एक किलोग्राम का हमें कितना करना है? ज़ीरो पॉइंट चार प्रतिशत। तो क्या निकल आएगी? द्रव्यमान क्षति निकल आएगी। ठीक है, और ऊर्जा हमें किसमें निकालनी है? किलोवाट घंटा में। ठीक है, तो देखो बेटा, तो द्रव्यमान कितना दे रखा है हमें? एक किलोग्राम, तो ऊर्जा निकालनी है। तो द्रव्यमान क्षति निकालने के लिए एक किलोग्राम का पॉइंट चार परसेंट करेंगे तो पॉइंट चार परसेंट को हटा के बट्टे में कितना आ जाएगा? सौ, क्योंकि प्रतिशत का मान एक बट्टे सौ होता है। पॉइंट को हटाएँगे तो चार बट्टा एक हज़ार हो गया। अब ये तो आ गई द्रव्यमान क्षति। अब निकाल लो बेटा ऊर्जा, डेल्टा एम सी स्क्वायर, और डेल्टा एम कितना है बेटा? चार बट्टे एक हज़ार, सी तीन गुणा दस घात आठ, ये हो जाएगा चार बट्टे एक हज़ार, तीन का वर्ग नौ और आठ दूनी सोलह। ठीक है बेटा, और नौ का चार में, नौ का चार में मल्टीप्लाई कर दो, तो नौ का चार में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा? छत्तीस, और बट्टे का हज़ार दस पे का तीन हो जाएगा, ऊपर ले जाएंगे तो छत्तीस गुणा दस पे का तेरह जूल हो गया। अब किलोवाट घंटा में अभी हमने बताया था कि तीन पॉइंट छः गुणा दस पे का छः का भाग दे देते हैं, तो पॉइंट को हटाएंगे, ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगी, और दस पे का छः को ऊपर ले जाएंगे माइनस की हो जाएगी, और तेरह में से छः घटा देंगे कितनी बचेंगी? सात। छत्तीस से तीन सौ साठ के बार कट जाएगा दस बार, तो इस पर दस पे अभी एक ही घात तो है, तो एक घात इसे और दे दो तो कितनी हो गई? आठ घात है, तो किलोवाट घंटा यानी दस पे घात आठ किलोवाट घंटा हो गया। ठीक है बेटा, अगला है क्वेश्चन नंबर तेरह। देखो बेटा ये है अभिक्रिया 223 R A give up to दो जीरो नौ पी बी प्लस चौदह सी से में मुक्त ऊर्जा की गणना कीजिए। तो देखो बेटा इस तरीके के सवाल में सबसे पहले हम क्या करते हैं कि बाईं ओर का द्रव्यमान देखते हैं और दाईं ओर का द्रव्यमान देखते हैं। बाईं ओर के द्रव्यमान, जैसे बाईं ओर का जे दे रखा है 223 आर ए का द्रव्यमान ये दे रखा है ए एम यू में, इसका द्रव्यमान ये दे रखा है, इसका द्रव्यमान ये दे रखा है। तो इसमें पहले इस समीकरण वाले सवाल में द्रव्यमान क्षति निकालने के लिए पहले बाईं ओर का द्रव्यमान, बाईं ओर के द्रव्यमान में से दाईं ओर का टोटल द्रव्यमान घटा देते हैं, तो वहाँ से द्रव्यमान क्षति निकल आती है। क्या निकल आती है? द्रव्यमान क्षति निकल आती है। तो इधर का द्रव्यमान ये है और इस साइड का द्रव्यमान ये है, तो पहले इसे लिख लेते हैं। ठीक है बेटा, तो देखो बेटा ये समीकरण लिख लिया हमने दो सौ तेईस आर ए दो जीरो नौ पी बी प्लस चौदह सी।
दो सौ तेईस आर ए का द्रव्यमान है बेटा दो सौ तेईस पॉइंट जीरो वन एट, जिसका द्रव्यमान ये है, और चौदह सी का द्रव्यमान ये है। तो द्रव्यमान क्षति निकालने के लिए इस तरीके का, इस तरीके का कोई भी समीकरण हो, बाईं ओर का कुल द्रव्यमान निकाल लेना और दाईं ओर का कुल द्रव्यमान निकाल लेना। तो बाईं ओर के टोटल द्रव्यमान में से दाईं ओर का टोटल द्रव्यमान घटा देना, उससे द्रव्यमान क्षति निकल आएगी। तो देखो बेटा, द्रव्यमान क्षति बराबर बाईं ओर का द्रव्यमान माइनस दाईं ओर का द्रव्यमान। तो बाईं ओर केवल आर ए ही तो है, तो इसका द्रव्यमान है दो सौ तेईस पॉइंट जीरो वन एट, तो यहाँ पे लिख देंगे बेटा दो सौ तेईस पॉइंट जीरो वन एट। अब दाईं ओर का द्रव्यमान, दाईं ओर बेटा दो संख्याएं, एक पी वी और एक सी, तो इन दोनों का द्रव्यमान हमें ऐड करना होगा, तो ऐड कर देंगे दो सौ आठ पॉइंट नाइन एट वन, दो सौ आठ पॉइंट नाइन एट वन प्लस चौदह पॉइंट जीरो जीरो तीन। अब दो सौ आठ पॉइंट नाइन एट वन में इसे ऐड कर दो तो दो सौ बाईस पॉइंट नाइन एट फोर हो जाएगा। अब बेटा दो सौ तेईस पॉइंट जीरो वन एट में से इसे घटा दो तो आठ में से चार घटे कितने बचे, चार, यहाँ पे एक हासिल ले लेंगे, और ग्यारह में से आठ घटाएंगे कितने बचेंगे, तीन, और यहाँ बचे नौ, नौ में से नौ घटाएंगे जीरो, तो कितना आ गया point zero three four A M U. और बेटा एक ए एम यू बराबर कितना होता है, नौ सौ इकतीस। एक ए एम यू बराबर कितना होता है, एक ए एम यू बराबर होता है बेटा नौ सौ इकतीस एम ई वी। तो हमें ऊर्जा एम ई वी में निकालनी है, तो एक ए एम यू के स्थान पर कितना रख देंगे, तो अब यहाँ पर निकालेंगे बेटा ऊर्जा, तो मुक्त हुई ऊर्जा point zero three four into A M U के स्थान पर क्या लिख देंगे, नौ सौ इकतीस, और नौ सौ इकतीस का बेटा इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा इकतीस पॉइंट पैंसठ एम ई वी, इकतीस पॉइंट पैंसठ एम ई वी। ठीक है बेटा, तो ये इसका आंसर हो गया। तो बेटा ये बात तो समझ में आ गई, पहले बाईं ओर का कुल द्रव्यमान निकाल लो, फिर दाईं ओर का कुल द्रव्यमान निकाल लो, बाईं ओर के द्रव्यमान में से दाईं ओर का द्रव्यमान क्या कर दो, घटा दो, तो द्रव्यमान क्षति निकल आएगी ए एम यू में, और ए एम यू में निकल के आए तो उसमें नौ सौ इकतीस का गुणा कर दो, और अगर ए एम यू में न दी हो तो फिर delta M C square formula लगाओ। क्या लगाओ बेटा, delta M C square formula लगा दो ऊर्जा के लिए, अगर द्रव्यमान क्षति किलोग्राम में निकल के आ रही है। अगर द्रव्यमान क्षति किलोग्राम में निकल के आ रही है तो फॉर्मूला क्या करना है, डेल्टा एम सी स्क्वायर लगाना है। और अगर द्रव्यमान क्षति ए एम यू में निकल के आ रही है तो फिर नौ सौ इकतीस ए एम यू के स्थान पर नौ सौ इकतीस एम ई वी रख देना है। क्या कर देना है बेटा, नौ सौ इकतीस एम ई वी रख देना है, ऊर्जा निकल आएगी। ठीक है बेटा, और अगर द्रव्यमान किलोग्राम में दे रखा है तो डेल्टा एम सी स्क्वायर लगा देना ऊर्जा निकालने के लिए। अगला क्वेश्चन है बेटा चौदहवां, Helium two H E four नाभिक की प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा seven point zero seven five six M E V है। नाभिक के लिए द्रव्यमान क्षति की गणना कीजिए। तो नाभिक के लिए बेटा क्या निकालनी है? द्रव्यमान क्षति, प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा ये है, ठीक है। तो निकाल लेते हैं यहाँ से प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा। तो यहाँ से बेटा हीलियम नाभिक की प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा ही तो हमें दे रखी है seven point zero seven five six, यही तो दे रखी है। अब द्रव्यमान संख्या कितनी है बेटा? चार, क्योंकि हीलियम परमाणु की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? चार होती है। ये रही हीलियम परमाणु की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? चार। तो यहाँ पर चार इसकी द्रव्यमान संख्या है। द्रव्यमान क्षति निकालनी है तो सबसे पहले हमें इसकी बेटा बंधन ऊर्जा निकालनी होगी। क्या निकालनी होगी? बंधन ऊर्जा। तो बेटा प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा का सूत्र होता है प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा बराबर बंधन ऊर्जा बटे द्रव्यमान संख्या, बंधन ऊर्जा बटे द्रव्यमान संख्या। तो बंधन ऊर्जा बटे द्रव्यमान संख्या, तो द्रव्यमान संख्या कितनी है बेटा? चार, चार रख देंगे। और प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा seven point zero seven five six, तो इसका इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो बंधन ऊर्जा बराबर seven point zero seven five six into four multiply कर देंगे, अट्ठाईस पॉइंट तीन जीरो दो चार एम ई वी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एम ई वी। तो ये तो आ गई बेटा बंधन ऊर्जा एम ई वी में। और अभी हमने बताया था बेटा कि एक ए एम यू बराबर क्या होता है? नौ सौ इकतीस एम ई वी। तो अगर एक एम ई वी निकालेंगे तो नौ सौ इकतीस को इधर पक्षांतर कर देंगे, नौ सौ इकतीस को इधर पक्षांतर कर देंगे तो क्या आ जाएगा? एम ई वी आ जाएगा। तो एम ई वी, इस एम ई वी के स्थान पर बट्टे में तो एम ई वी को ए एम यू में बदलने के लिए नौ सौ इकतीस का भाग देना पड़ेगा। नौ सौ इकतीस से क्या करना पड़ेगा बेटा? भाग देना पड़ता है। नौ सौ इकतीस का इसमें डिवाइड कर देंगे, कितना आ जाएगा? Point zero three zero four A M U. ठीक है बेटा। तो ये क्या निकल के आ गई? द्रव्यमान क्षति निकल के आ गई। क्या निकल के आ गई बेटा? द्रव्यमान क्षति। अगला है बेटा क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या कहा है? Helium, helium two H E four नाभिक के लिए द्रव्यमान क्षति zero point zero three zero four A M U है। नाभिक की बंधन ऊर्जा ज्ञात कीजिए। नाभिक की क्या निकालनी है? बंधन ऊर्जा निकालनी है। ठीक है, तो बंधन ऊर्जा निकालते हैं इसकी। देखो तो बेटा हीलियम की द्रव्यमान क्षति दे रखी है zero point zero three zero four A M U. तो, तो बेटा द्रव्यमान क्षति यही तो है, इसकी सेम ही तो है।
तो बंधन ऊर्जा निकालेंगे तो बंधन ऊर्जा बराबर द्रव्यमान क्षति एक ए एम यू के स्थान पर क्या लिख देंगे, नौ सौ इकतीस। तो नौ सौ इकतीस का ऐसा मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठाईस पॉइंट तीन जीरो दो जीरो एम ई वी। हालांकि इस सवाल में यहाँ पर ये कहा है कि बंधन ऊर्जा ज्ञात कीजिए, बंधन ऊर्जा नहीं होगी यहाँ पे, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा होगी। क्या होगी, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा होगी, क्योंकि बंधन ऊर्जा तो इसकी निकल के आ रही है अट्ठाईस पॉइंट तीन जीरो दो जीरो एम ई वी, जैसे इसकी थी ये प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा ही तो थी सेवन पॉइंट जीरो सेवन, इस, इस वाले चौदहवें सवाल में seven point zero seven five six, और ये चौदहवां ही सवाल जैसा ही तो है बिल्कुल। तो यहाँ से बेटा ये तो निकल आ गई हमारी बंधन ऊर्जा। अब निकाल लो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा, तो बंधन ऊर्जा बट्टे द्रव्यमान संख्या, और बंधन ऊर्जा कितनी है अट्ठाईस पॉइंट तीन जीरो तीन, चार का डिवाइड दे तो आएगा आंसर ये किताब वाला, ठीक है बेटा। तो ये निकल आई प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा seven point zero seven five six, ठीक है बेटा। तो इस वीडियो में हम इतने क्वेश्चन, अ, रहने देंगे, आगे के क्वेश्चन अगले वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। Thanks for watching.